नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं बृहस्पति का गोचर। अभी तक मैंने आपको डिफरेंट ग्रहों के गोचर के बारे में बताया है कि विभिन्न ग्रह जब एक राशि से दूसरी राशि में गोचर करते हैं तो इंसान के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है। ये हम लोग जानते हैं कि जब भी किसी ग्रह का एक राशि से दूसरी राशि में गोचर होता है, गोचर मतलब एक राशि से दूसरी राशि में जाना, तो जब किसी ग्रह का एक राशि से दूसरी राशि में जाना होता है, गोचर होता है, तो इंसान के ऊपर कुछ ना कुछ फर्क जरूर पड़ता है। और वो फर्क कैसे पड़ता है उसके बारे में ही हम लोगों ने बताना शुरू किया था लास्ट वीडियो से। कुछ वीडियो से आपने देखा होगा, चंद सूर्य, चंद्रमा, मंगल और बुध अगर ये अपनी राशि चेंज करते हैं तो इंसान के ऊपर या जातक के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है, इसके बारे में हमने बताया था। आज हम जिक्र करेंगे कि बृहस्पति अगर अपनी राशि चेंज करे, बृहस्पति अपनी राशि चेंज करता है तो इंसान के ऊपर क्या फर्क पड़ता है। देखिए, बृहस्पति और शनि ये दोनों ग्रह बहुत इंपॉर्टेंट हैं। बृहस्पति ब्लेसिंग का कारक है, आशीर्वाद का कारक है, अनुशासन का कारक है, धन का कारक है, संतान का कारक है। बृहस्पति के बारे में हम लोग सभी कुछ जानते हैं और बृहस्पति कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये भी हम लोगों को मालूम है। दूसरी चीज ये कि बृहस्पति एक राशि में एक साल तक रहता है, तो बृहस्पति का एक राशि में एक साल तक रहना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको इसको ध्यान देने वाली बात है कि वो एक साल तक एक राशि में ही रहता है। इसका मतलब बृहस्पति के किसी राशि में प्रवेश करने पर आपके ऊपर जो फर्क पड़ेगा वो करीब एक साल तक पड़ेगा। अगर वो अच्छा फर्क पड़ना है तो अच्छा फर्क पड़ेगा, अगर वो थोड़ा अशुभ फर्क पड़ना है तो थोड़ा अशुभ फल पड़ेगा। कैसा फल पड़ेगा यही देखने वाली बात होती है कि बृहस्पति का गोचर किसी एक राशि से दूसरी राशि में आपके ऊपर क्या प्रभाव डालता है। आप कैसे चेक करेंगे उसको? आप चेक करेंगे अपनी जन्म राशि से। आपका जन्मकालीन चंद्रमा जिस राशि में बैठा हुआ है उसको याद कर लीजिए, उससे आप चेक करेंगे इसको कि बृहस्पति का गोचर आपके ऊपर क्या प्रभाव डालेगा। जिस राशि में आपका जन्म का चंद्रमा बैठा हुआ है, जन्मकालीन चंद्रमा बैठा हुआ है जिस राशि में, अगर उसी राशि में बृहस्पति गोचर करता है तो वह स्वास्थ्य का नाश करता है, धन का व्यय करता है, शत्रुता कराता है और कहते हैं कि स्थान भ्रंशता करता है, यानी स्थान चेंज करता है। आप अपने स्थान से स्थान छोड़ के जा सकते हैं, आपका ट्रांसफर ऐसी जगह हो सकता है जहां की आपको बिल्कुल पसंद नहीं हो, ऐसी जगह आपका ट्रांसफर हो सकता है। यही बृहस्पति अगर ऐसी राशि में गोचर करता है जो आपकी जन्म राशि से दूसरे भाव में पड़ती हो, तब वो गोचर अच्छा होता है। तब दूसरे भाव से संबंधित रिजल्ट, परिवार है, कुटुंब है, धन है, वाणी है, ये सब रिजल्ट आपको अच्छे मिलते हैं। आप धन प्राप्ति होती है, पारिवारिक सुख प्राप्त होता है आपको, आप अच्छे संस्कार दे पाते हैं बच्चों को।
धन जमा होता है आपका। तो ये सब चीजें प्राप्त होती हैं अगर बृहस्पति का गोचर आपकी राशि से दूसरे भाव में हो। अगर यही बृहस्पति का गोचर आपकी जो राशि है, जन्म राशि है, उससे तीसरे भाव में हो, तब क्या होता है? तब भी प्रॉब्लम होती है। तब तीसरे भाव से संबंधित जो परिणाम है वो आपको अच्छे नहीं मिलते। अगर आपका कहीं सिलेक्शन होने वाला है खेल कूद में किसी टीम में, तो सिलेक्शन नहीं हो पाता है, कुछ चीजों से वो अटक जाता है। आपका आपका ट्रांसफर होता है, ये मैंने आपको बताया बताया कि स्थान भ्रंशता भी होती है इसके अंदर। आपके जो सेवक हैं उनसे आपका विरोध होता है, आपके जो इष्टजन हैं उनसे आपका विरोध होता है। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज के अंदर आपका मन नहीं लगता, क्योंकि वो सब थर्ड भाव से देखते हैं। आपके भाई बहनों से आपके प्रेम में थोड़ी कमी आती है। जो भी थर्ड भाव से चीज देखते हैं उसके अंदर वो कमी आनी शुरू हो जाती है। बृहस्पति का चौथा गोचर, यानी आपकी जन्मकालीन राशि से चौथा गोचर बृहस्पति अगर करता है, आपकी जन्मकालीन राशि जोन सी है उस राशि से चौथे भाव में अगर बृहस्पति गोचर करता है तो बंधुओं से दुख, दीनता, चौपाइयों से भय होता है। चौपाइयों मीन्स के जानवरों से भय होता है। आज की डेट में तो उतना नहीं, लेकिन पहले जमाने में बोलते थे जानवरों से भय बहुत होता था, क्योंकि जानवर अक्सर रहते थे, आसपास ही रहते थे, जानवर भी होते थे। अब तो थोड़ा क्लियर हो गया है तो इसलिए इतनी प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन ये अच्छा गोचर नहीं होता, मन की शांति नहीं होती इसके अंदर, माँ को समस्या हो सकती है, माता से समस्या हो सकती है। जो भी चौथे भाव से संबंधित रिजल्ट है उसके अंदर कमी आ सकती है। यही बृहस्पति का गोचर अगर जन्म राशि से पांचवें भाव में हो तो बहुत अच्छा होता है। संतान से प्रेम होता है, आपके संतान उत्पन्न हो सकती है, संतान का सुख होता है। शेयर मार्केट में आपको सफलता मिल सकती है, अगर आप शेयर मार्केट में पैसा लगाएं तो आपको बहुत अच्छी सक्सेस मिल सकती है। राजा की कृपा हो सकती है। राजा की कृपा का मतलब हुआ कि जिस कंपनी में आप काम कर रहे हैं या जहां भी आप काम कर रहे हैं वहां के सीईओ की या उस कंपनी के चेयरमैन की आपको कृपा मिल सकती है। वो आपको मतलब एक एक आइडेंटिटी आपको मिल सकती है उस कंपनी के अंदर। तो ये सब चीजें आपको प्राप्त होती हैं, प्रमोशन आपको मिल सकता है कंपनी के अंदर, क्योंकि पांचवां गोचर उसका अच्छा होता है। छठा गोचर, छठा गोचर बृहस्पति का अच्छा नहीं होता, उसके अंदर भी चचेरे भाई वगैरह जो होते हैं उनसे पीड़ा होती है, कजिन से पीड़ा होती है, शत्रुओं से पीड़ा होती है। जो भी छठे भाव से चीज देखते हैं, रोग, ऋण, शत्रु, यानी रोग बढ़ जाते हैं, आपके ऊपर ऋण हो जाता है, आप अपने ऋण को उतार नहीं पाते हैं, शत्रुता आपकी बढ़ जाती है। तो उस तरह की समस्याएं पैदा होनी स्टार्ट हो जाती हैं जो छठे भाव से संबंधित हैं। कोई कंपटीशन आप दे रहे हैं तो उस कंपटीशन में आपको सक्सेस नहीं मिल पाती अगर बृहस्पति का गोचर आपकी जन्म राशि से, जहां जन्म राशि है उससे छठे भाव में हो।
अगर बृहस्पति का गोचर आपकी जन्म राशि से सातवें भाव में हो, वो गोचर बहुत अच्छा होता है। वैवाहिक सुख की वृद्धि होती है, पार्टनरशिप में वृद्धि होती है, बिजनेस में वृद्धि होती है, विदेश की जर्नी होती है और सक्सेसफुल जर्नी होती है, डेली इनकम की बढ़ोतरी होती है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। जो भी सातवें घर से चीजें देखते हैं हम लोग, वो सारी चीजें होती है, अपनी स्त्री से सुख मिलता है, ये सारे शुभ फल मिलने शुरू हो जाते हैं। आठवां गोचर, बृहस्पति का आठवां गोचर जन्म राशि से अच्छा नहीं होता। कलह होगी, पीड़ा होगी, कोई लंबी बीमारी हो सकती है, रोग हो सकता है, अशुभ फल हो सकता है, नाना प्रकार के कष्ट हो सकते हैं, इस तरह की चीजें हो सकती हैं। अगर बृहस्पति गोचर कर रहा है उस राशि में जो आपकी जन्म राशि से आठवें घर में है। अगर बृहस्पति गोचर कर रहा है उस राशि से जो आपकी जन्म राशि से नवे घर में है, तो वो बहुत अच्छा होता है। आपके भाग्य में वृद्धि होगी, सर्व सौभाग्य सिद्धि होगी, भाग्योदय होगा, कार्य में सफलता मिलेगी। जो भी कार्य आप स्टार्ट करेंगे उसके अंदर आपको सफलता मिलेगी। वो टाइम आपके लिए सबसे बढ़िया होता है। कोई भी बिजनेस स्टार्ट करना हो, कोई भी वेंचर स्टार्ट करना हो, तो उस समय आप स्टार्ट कीजिए जब बृहस्पति आपका आपसे नवी गोचर कर रहा हो, सबसे बढ़िया समय होता है। दसवां गोचर कर रहा हो बृहस्पति आपकी जन्म राशि से, जहां जन्म राशि है उससे दसवें भाव में गोचर कर रहा हो, तो ये भी अच्छा नहीं होता। प्रोफेशन में थोड़ी प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है, जो कार्य आप स्टार्ट करते हैं उसमें सफलता नहीं मिल पाती। ये दिक्कतें जो भी दसवें भाव से चीज हम लोग देखते हैं उसके अंदर समस्या होनी शुरू हो जाती है। ग्यारहवां गोचर बहुत अच्छा होता है, लाभ होता है, देश विदेश से संपर्क बढ़ते हैं, विदेशों से संपर्क बढ़ता है, इंटरनेशनल रिलेशनशिप बढ़ती है आपकी, नेटवर्किंग बढ़ती है आपकी। अगर आप कोई इंटरनेशनली बिजनेस करना चाहते हैं तो आप जॉइंट जॉइंट वेंचर कर सकते हैं, आप एमओयू साइन कर सकते हैं, आपकी सम्मान वृद्धि होती है, आपको लाभ होता है, बहुत अच्छा रहता है। आपके बड़े भाई बहनों से आपको सुख मिलता है, बहुत अच्छा गोचर होता है बृहस्पति का ग्यारहवां गोचर, यानी जहां आपकी जन्म राशि है उससे ग्यारहवें भाव में बृहस्पति का गोचर, और जहां आपकी जन्म राशि है उससे बारहवें भाव में बृहस्पति का गोचर हो तो वो अच्छा नहीं होता, वो दुख देने वाला होता है, हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर्स देने वाला होता है, व्यय कराने वाला होता है, और व्यय भी छोटे मोटे व्यय नहीं, बहुत ज्यादा व्यय कराने वाला होता है, चिंता देने वाला होता है, व्यर्थ की चिंता हो जाती है, अशुभ फल मिलते हैं। जो भी बारहवें भाव से संबंधित फल हैं वो सब आपको मिलने शुरू हो जाते हैं। तो ये ध्यान रखना चाहिए कि बृहस्पति का गोचर कहाँ से हो रहा है। तो आशा करता हूँ आपको ये बृहस्पति का गोचर समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा हम लोग astrology एजुकेशन की क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो लोग दिए गए नंबर पर संपर्क करके संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।